Good morning friends. तो आज का हमारा टॉपिक है ion exchange control drug delivery system. अब ion exchange control drug delivery system का मतलब क्या होगा? मतलब ऐसी ड्रग, मतलब जो कि हम लोग ओरली अगर कोई टेबलेट वगैरह ले रहे हैं, सही है, वो डो सॉलिड डोजेज फॉर्म में होगी। वो जैसे ही स्टमक के अंदर जाएगी तो स्टमक के फ्लूइड में भी आइंस होंगे और जो हमारी ड्रग है ना उसमें भी आइंस होंगे। तो क्या होगा, ड्रग के पास जो पॉजिटिव आयन है ना वो स्टमक के जो गैस्ट्रिक फ्लूइड के पॉजिटिव आयन से एक्सचेंज होगा, ड्रग का नेगेटिव आयन गैस्ट्रिक फ्लूइड के नेगेटिव आयन से एक्सचेंज होगा, और जैसे ये ion exchange प्रोसेस होगा उससे क्या होगा, ड्रग रिलीज़ होना शुरू हो जाएगी। अब यहाँ पे एक वर्ड लिखा है कंट्रोल drug delivery system. हमें पता है कंट्रोल drug delivery system का मतलब क्या होता है, जो कि ड्रग की डिलीवरी या मतलब रिलीज़ है ना वो कंट्रोल में होगा, सही है, धीरे धीरे ड्रग रिलीज़ होगी। और हमें पता है जब भी कंट्रोल drug delivery system हम लोग यूज़ करते हैं तो उसमें ना हम लोग यूज़ करते हैं पॉलीमर्स, सही है। तो इसमें जो polymer यूज़ होगा ना वो पॉलीस्टायरीन होगा, सही है। अब हम लोग देखते हैं रियल में इसका कॉन्सेप्ट बस यही है कि ड्रग आपने ली, ड्रग के पास भी आइंस हैं और आपके गैस्ट्रिक फ्लूइड में भी आइंस हैं। तो गैस्ट्रिक फ्लूइड और ड्रग के बीच में जो ion exchange होगा ना उस पर इसका रिलीज़ डिपेंड करेगा, किसका, ड्रग का। तो ये ड्रग उस हिसाब से रिलीज़ होगी, फिर एब्जॉर्ब होगी। अब इसमें क्या है, ion exchange. Ion exchange, this is the reverse process in which there is a exchange of same type of ions between the solid and the liquid. इसमें क्या है, ऐसा प्रोसेस है जो कि रिवर्सिबल है और इसमें क्या होगा, same type types of ion है ना वो एक्सचेंज होंगे। जैसे मैंने कहा पॉजिटिव है तो पॉजिटिव से एक्सचेंज होगा, नेगेटिव है तो नेगेटिव से एक्सचेंज होगा। किस किन दो चीज़ों के between, solid and the liquid, solid and liquid. तो ये सॉलिड क्या होगा, हमारी ड्रग जो हमने ली है ओरली, और ये लिक्विड क्या होगा, the gastric fluid, इसको हम लोग लिक्विड बोल रहे हैं, सही है। अब है ion exchange control drug delivery system. This is the cross linked water insoluble polymers. मतलब ये जो सिस्टम है ना वो किन पॉलीमर्स का बना हुआ है, जो कि वाटर इनसॉल्युबल पॉलीमर्स हैं जो कि क्रॉस लिंक बनाते हैं with our drug, containing different functional group. और जो polymer यहाँ पे यूज़ हो रहा है ना उसमें जो फंक्शनल ग्रुप है ना वो डिफरेंट तरह के फंक्शनल ग्रुप्स होते हैं, सही है। इस, इस जो सिस्टम है ना उसको हम लोग कहते हैं ion exchange resins भी कहते हैं, क्योंकि जो polymer यहाँ पे यूज़ हो रहा है ना वो एक्चुअली में रेजिन है, सही है।
अब इसमें क्या होता है, resin हमने लिया जो कि एक polymer है, और अगर हम लोग एग्जाम्पल इसकी यहाँ पे चेक करें तो वो क्या है, पॉलीस्टायरीन। ये resin हमने लिया है, resin लिया, उसके बाद क्या होगा, इस resin में मल्टीपल फंक्शनल ग्रुप्स होंगे, मतलब डिफरेंट डिफरेंट तरह के फंक्शनल ग्रुप्स होंगे, और उन फंक्शनल ग्रुप्स में ये एबिलिटी होती है कि वो सॉल्ट फॉर्म करें। अब हमें पता है जहाँ पे सॉल्ट फॉर्म होते हैं वहाँ पे क्या होंगे, आइंस होंगे। जब दो आइंस मिलते हैं, मतलब सोडियम और क्लोराइड दोनों क्या है, आइंस है, जब मिलते हैं वो सॉल्ट बनाते हैं। पोटेशियम और क्लोराइड है, पोटेशियम और क्लोराइड मिलके क्या बनाएंगे, सॉल्ट बना, बनाएंगे, मतलब दो डिफरेंट तरह के आइंस मिले, एक पॉजिटिव दूसरा नेगेटिव, सॉल्ट बन रहे। तो ऐसे ही जो पॉलीस्टायरीन resin है ना, उसके पास ये एबिलिटी होती है कि वो क्या बनाए, सॉल्ट बनाए। और ये जो पॉलीस्टायरीन है ना, वो एक्चुअली में polymer है, और हमें पता है हम इस सिस्टम में polymer क्यों यूज़, यूज़ करते हैं, as a vehicle, as a carrier, as a backbone, जो कि हमारी ड्रग को होल्ड करेगी, सही है। यहाँ पे क्या होगा, जैसे ही resin लिया उसमें हम लोग ड्रग को लोड करते हैं, फिर जब ड्रग और resin मिलते हैं ना तो वो एक कॉम्प्लेक्स बनाते हैं जिसका नाम होता है ड्रग रेजिनेट। अगर हम लोग देख, देखते हैं ना, this system is also called as the ion exchange resin because there is a backbone vehicle carrier used, मतलब जो कि यूज़ हुआ है वो क्या है, resin है, सही है। पॉल-, polymer जो कि वाटर इनसॉल्युबल है, polystyrene content salt forming functional group, ऐसे फंक्शनल ग्रुप्स हैं जो कि सॉल्ट बनाएंगे, और अगर resin और ड्रग मिलते हैं तो क्या बनाएंगे, ड्रग रेजिनेट। अब उसके बाद, बाद आ जाते हैं, when we load the drug with resin and administer in GI, when it reaches to the stomach the drug exchange ion with the gastric fluid, उसके बाद वो डिफ्यूज़ होगी and detach from the resin. मतलब जैसे ही हम लोगों ने ड्रग को पहले लोड किया resin में, सही, उसके बाद हम वो ड्रग एडमिनिस्टर करते हैं, वो जीआई में जाएगी, जीआई में एडमिनिस्टर करते हैं, मतलब ऑरली हम लोग इसे ले रहे हैं, स्टमक पे वो रीच करेगी, मतलब पहुंच जाएगी। स्टमक में पहुंचते ही वो क्या करेगी, आइंस को एक्सचेंज करेगी विद the gastric fluids. जैसे ही ion exchange process इनका स्टार्ट होगा तो ड्रग will start diffusing, मतलब वो डिफ्यूज़ होगी, क्या करेगी, अपने polymer, मतलब जो resin जिसके साथ वो अटैच्ड है, जिसमें हमने उसको लोड किया है, उससे डिटैच होके हमारे गैस्ट्रिक फ्लूइड में आ जाएगी। अब यहाँ पे ना दो टाइप के मतलब, अ, ion exchange process होते हैं, एक तो cationic, दूसरा anionic. हमें पता है cationic मतलब पॉजिटिव, जब कोई positive ion of the tablet या ड्रग एक्सचेंज हो with the positive ion of gastric fluid तो क्या होगा, इसको हम लोग बोलेंगे cationic एक्सचेंज। और दूसरा होता है anionic एक्सचेंज, जब कोई नेगेटिवली चार्ज आयन of the drug exchange हो with the negatively charge ion of the gastric fluid, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, anionic. तो इसमें एग्जाम्पल क्या आ जाती है cationic में, अगर सोडियम एक्सचेंज हो विद द कैल्शियम, और हमें पता है कि सोडियम के ऊपर प्लस वन चार्ज होती है और जो कैल्शियम है ना उसके ऊपर क्या होती है, प्लस टू चार्ज। इसका मतलब ये है कि दो सोडियम जाएंगे तो एक कैल्शियम के साथ एक्सचेंज हो गए, मतलब एक सोडियम के पास एक पॉजिटिव चार्ज, दूसरे के पास दूसरी, दो सोडियम एक्सचेंज होंगे विद वन कैल्शियम, क्योंकि कैल्शियम के पास दो पॉजिटिव चार्जेस होती हैं। उसके बाद आ जाता है नेगेटिव में। अगर नेगेटिव में हम लोग एग्जाम्पल देखें तो क्लोराइड एंड आर्सेनिक एसिड, मैंने जस्ट एक एग्जाम्पल्स दिए कि आपको ये समझ आ जाए। उसके बाद है अगर हम लोग ड्रग लोड कर रहे हैं विद the resin, तो उसमें भी दो तरह की लोडिंग कर सकते हैं हम लोग। किस किस में लोड कर सकते हैं, एक तो क्रोमेटोग्राफी कॉलम। क्रोमेटोग्राफी कॉलम हमें पता है प्यूरिफिकेशन वगैरह या क्रोमेटोग्राफी में यूज़ होता है, लेकिन ये ड्रग लोड करने के लिए भी यूज़ हो सकता है यहाँ पे। दूसरा है सॉल्यूशन। अगर हम लोग सॉल्यूशन फॉर्म करते हैं, सही है, फिर कांटेक्ट होगा resin और ड्रग का, तो सॉल्यूशन फॉर्म में भी हम लोग कर सकते हैं और क्रोमेटोग्राफिक कॉलम भी, भी कर सकते हैं। दो तरह के प्रोसेस हैं जिसकी, जिसके थ्रू हम लोग ड्रग लोड कर सकते हैं इन अ resin. अब इस प्रोसेस के advantages क्या होंगे, विटामिन बी ट्वेल्व की स्टेबिलिटी को इंक्रीज़ करते हैं। हमें पता है विटामिन बी ट्वेल्व इनस्टेबल हो जाता है, तो उसकी स्टेबिलिटी को इंक्रीज़ करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, ये सिस्टम यूज़ करते हैं। दूसरा, हम लोग इंक्रीज़ करते हैं या इम्प्रूव करते हैं डिसोल्यूशन, और हमें पता है जैसे डिसोल्यूशन इंक्रीज़ होगी या इम्प्रूव होगी तो एब्जॉर्प्शन इम्प्रूव होगी और अल्टीमेटली उसकी बायो अवेलेबिलिटी इम्प्रूव होगी। और जैसे ही बायो अवेलेबिलिटी इम्प्रूव होती है ना, तो जो ड्रग का डोज है ना हमें कम देना होता है, तो वो इकोनॉमिक भी पड़ता है और दूसरा होता है कि साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं आते। तो ये सिस्टम बहुत अच्छा है। तो इस, ये क्यों जो यूज़ होगा, एक तो स्टेबिलिटी इंक्रीज़ करने के लिए और दूसरा इंक्रीज और improve the dissolution, because drug is use in a amorphous shape in this system. जो ड्रग है ना वो एमॉर्फियस है, मतलब उसकी कोई शेप नहीं है, तो इसलिए हम लोग मतलब इस, इसको, अ, कंट्रोल drug delivery system में दे रहे हैं, तो क्या होगा, उससे इम्प्रूव हो जाएगी इसकी डिसोल्यूशन। अब हम लोग आ जाते हैं PH कंट्रोल और डिपेंडेंट drug delivery system. अब इसमें क्या होता है, जैसे आपने कोई ड्रग ऑरली दी है, सही है, तो इसमें भी polymers यूज़ होंगे, क्योंकि यहाँ पे वर्ड यूज़ हुआ है कंट्रोल drug delivery system, तो इसलिए हमें पता है जहाँ पे भी ये कंट्रोल का वर्ड यूज़ होगा ना वहाँ पे polymers यूज़ होंगे। तो PH डिपेंडेंट में जो polymers यूज़ होंगे ना वो सेंसिटिव होंगे टू the PH, तो जैसे ही PH चेंज होगी ना एनवायरनमेंट की, वो सेंस करेंगे और क्या करेंगे, फिर अपनी ड्रग को रिलीज़ करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल हमारी ड्रग एसिडिक है, तो वो जाके बेसिक PH में आयोनाइज होगी, सही है। उसके बाद मतलब सॉइल होगी, रिलीज होगी वहाँ पे। कहाँ पे? अगर एसिडिक है तो वो बेसिक में जाके रिलीज होगी और आयोनाइज्ड होगी, और अगर एसिडिक है तो वो बेसिक में होगी, और बेसिक है तो वो एसिडिक में होगी। अगर कोई बेसिक, बेसिक ड्रग है तो वो जाके गैस्ट्रिक मतलब जो स्टमक है वहाँ पे जाके रिलीज होगी, क्योंकि हमारे स्टमक की PH क्या होती है, एसिडिक होती है। तो ऐसे ही फॉर एग्जांपल आपने एक एसिडिक ड्रग दी है, वो ड्रग गई स्टमक में तो वहाँ जाके वो आयोनाइज नहीं होगी और रिलीज भी नहीं होगी, मतलब फिर जाएगी इंटेस्टाइन में। हमें पता है इंटेस्टाइन क्या होगा, बेसिक होगा, तो वो जाके बेसिक मीडियम में आयोनाइज भी होगी और स्वेल अप भी होगी। ये क्यों हो रही है? क्योंकि जो PH है ना उसको सेंस करा है हमारा polymer. जैसे ही वो स्टमक में गया उसे ये था कि नहीं ये तो एसिडिक है तो यहाँ पे मतलब रिलीज नहीं होना। फिर वो इंटेस्टाइन में जाएगा, उसको बेसिक PH लगेगी, वहाँ पे जाके वो ड्रग को रिलीज़ करेगा। तो हम लोग एसिडिक के लिए एसिडिक तरह के इस तरह के पॉलीमर्स यूज़ करते हैं जो कि उसको जाके कहाँ पे बेसिक जो मीडियम है ना वहाँ पे उसको आयोनाइज करवाए कि वो सही से डिज़ोल्व हो और सही से एब्जॉर्ब हो। अब हम लोग इसमें देखते हैं कि ये है क्या। दो system which release the drug by stimuli of ex, change in pH. वो सिस्टम जो कि ड्रग को रिलीज़ करेंगे जब वो सेंस करेंगे, मतलब कोई स्टिमुलाई आएगा कि PH है ना वो चेंज हुई, जैसे स्टमक में PH, अ, एक मतलब एसिडिक थी और स्मॉल इंटेस्टाइन में गए तो क्या हो गई, बेसिक हो गई। तो क्या हुआ, ये PH, अ, एक्सचेंज मतलब जो PH चेंज हुई है ना उसको उसने सेंस किया। ऑफ the surrounding environment, हमें पता है ड्रग का एनवायरनमेंट क्या होगा, स्टमक हो सकता है, इंटेस्टाइन हो सकता है, वो उसकी जैसे ही PH चेंज होगी तो ड्रग उसी तरह से रिलीज होगी। Carrier are use which are polymers that are pH sensitive. Derivatives of मतलब जो पॉलीमर्स यहाँ पे यूज़ होते हैं ना एसिडिक के लिए अलग होंगे, बेसिक के लिए अलग होंगे। अगर हम लोग एसिडिक की बात करते हैं, मतलब अगर जनरलाइज बात करें तो इसमें दो तरह के पॉलीमर्स हैं, मतलब जो पॉलीमर्स यूज़ हो रहे हैं ना वो डेरिवेटिव्स हैं किसके, एक्राइलिक एसिड और सेल्यूलोज के डेरिवेटिव्स हम लोग यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। अब एसिडिक के लिए ये अलग होंगे और बेसिक के लिए अलग होंगे। जो पॉलीमर्स एसिडिक के होंगे, हमें पता है पॉलीमर्स के पास होते हैं फंक्शनल ग्रुप। जो एसिडिक पॉलीमर्स होंगे ना, जो कि एसिडिक के लिए हम लोग यूज़ कर रहे हैं, जिसके पास एसिडिक ग्रुप है, तो वो कौन से होंगे, कार्बोक्सिलिक एसिड और सल्फोनिक एसिड, दोनों एसिड हैं तो जो पॉलीमर्स है ना उनके पास ये एसिडिक ग्रुप्स होते हैं। अब जो बेसिक पॉलीमर्स हैं उस, उस उनके पास कौन सा ग्रुप होगा, अमोनियम, क्योंकि हमें पता है अमोनियम is the base, सही है। और जो कार्बोक्सिलिक एसिड और सल्फ, सल्फोनिक एसिड है वो क्या है, एसिड्स हैं। तो acidic polymers have got the acidic groups और basic polymers have got, got the basic group. उसके बाद है हमें पता है जो भी एसिड या बेस होगा तो क्या होगा, एसिड है तो वो प्रोटॉन को डोनेट करेगा और बेस है तो वो प्रोटॉन को एक्सेप्ट करेगा। तो यहाँ पे यही थ्योरी यूज़ हो रही है, donate and accept proton due to stimuli of change in pH of the surrounding. समझ आया? When polymers become sensitize and swell they release the drug. जैसे ही polymer सेंसिटाइज करेंगे चेंज इन PH, वो सॉइल हो, सॉइल हो जाएंगे और फिर ड्रग को रिलीज करेंगे। जो एसिडिक polymers है ना उसमें एग्जाम्पल आ जाती है पॉली एक्राइलिक एसिड, और जो बेसिक है ना उसमें एग्जाम्पल आ जाती है, और हाँ पॉली बेसिक को हम लोग पॉली cationic भी बोलते हैं और polyacidic को हम लोग पॉली anionic भी बोलते हैं। और जो polyacidic है उसमें कौन सी एग्जाम्पल आ रही है, पॉली एक्राइलिक एसिड। और जो हमारा बेसिक है उसमें जो एग्जाम्पल आ रही है ना, जो एग्जाम्पल कोड की है वो है poly di poly N dash N di ethyl amino ethyl meth meth acrylic. हम लोग ये एग्जाम्पल आगे देखते हैं। ये रही, ये रही एग्जाम्पल polybasic की, जिसे हम लोग पो-, पॉली cationic भी बोल रहे हैं। उसमें कौन सी एग्जाम्पल है, poly N N dash di ethyl amino ethyl meth-, metha acrylate, जिसको हम लोग P D E A E M भी बोलते हैं। ये क्या है, वो polymer है जो कि बेसिक है, बेसिक इन नेचर है। These system are specially used, और ये जो सिस्टम है ना PH controlled drug delivery system, वो उसकी एप्लीकेशंस क्या है, वो एंटी एजमिक जो ड्रग्स होती हैं उनके लिए यूज़ होगा, इन्फ्लेमेटरी और कीमोथेरेपी, जो एंटी कैंसरस ड्रग होंगी उसके लिए, इन्फ्लेमेटरी और जो एजमा के लिए यूज़ होते हैं उनके लिए ये स्पेशल जो सिस्टम है ना वो, वो यूज़ होता है। अब इसके advantages क्या है, लेस डोजेज यूज्ड, हमें पता है मतलब कि डिसोल्यूशन सही इम्प्रूव हो रही है तो उसकी एब्जॉर्प्शन इम्प्रूव होगी, बायोअवेलेबिलिटी इम्प्रूव होगी, तो उससे क्या होगा, हमें डोज है ना वो कम देना होगा। डोज कम दिया तो साइड इफ़ेक्ट्स भी कम होंगे और क्या होंगी, पेशेंट कंप्लाइंस भी इम्प्रूव होंगी। मतलब अगर हम एक ड्रग दिन में दो तीन दफ़ा ले रहे हैं तो वो हमें एक दफ़ा में ही वो पूरा इफेक्ट आएगा, मतलब वो कंट्रोल रिलीज़ होगा ना, धीरे धीरे रिलीज़ होगी और हमें इफेक्ट आएगा। तो ये था about ion exchange and the pH control drug delivery system. I hope आपको समझ आया होगा।